So hey guys welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे हैं। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में गुड़ और तिलकुट तिल की तिलकुट जो बहुत अच्छी लगेगी गाइस, बहुत टेस्टी लगेगी। तो आज हम इस रेसिपी को पहली बार ट्राई करने वाले हैं। तो आइए आपके साथ शेयर करें कि ये कैसी बनती है। और गाइस अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी तो हमारी वीडियो को एक बार अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना, देख करके बहुत अच्छा लगेगा हम लोगों को भी, और आप भी अपने घर पे बनाना और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना। तो आइए हम इसे बनाना जो है शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे हम सबसे पहले एक बर्तन चढ़ा लेंगे और बर्तन में चढ़ाने के बाद हम थोड़ा सा बर्तन को हिट कर लेंगे। हिट होने के बाद हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे वाइट तिल। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने वाइट तिल जो है वो यहाँ पे डाल ली है। अब हम क्या करेंगे, वाइट तिल ऐड करने के बाद हम इसे रोस्ट करेंगे बिल्कुल अच्छी तरह से। जब तक कि हमारा तिल हल्का लाइट ब्राउन नहीं आ जाता है तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करते रहेंगे। और गाइज़ मैंने यहाँ पे तिल जो है वो ढाई सौ ग्राम लिया है। और गाइज़ ध्यान रहे, जितना हम तिल लेंगे उतना ही हमें गुड़ भी एक साथ लेना है। जैसे कि अगर मैंने एक पाव लिया है तिल तो एक पाव हम गुड़ भी लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम लिया था तिल, तो उसी तरह से हम गुड़ भी जो है वो ढाई सौ ग्राम ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे गाइज़ ये आप देख सकते हैं तिल जो है वो बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस तिल को निकाल लेंगे, गैस की फ्लेम जो है उसे ऑफ कर लेंगे। ऑफ करने के बाद हम इन सारी तिल को क्या करेंगे, किसी बर्तन में निकाल लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारा तिल जो है वो निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी जार ले लेंगे और मिक्सी जार लेने के बाद हम बारी बारी से इसमें सारा तिल रोस्ट किया हुआ डालेंगे और उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। गाइज़ यहाँ पे हम ज़्यादा इसे नहीं पीसेंगे, बिल्कुल दरदरा पीसना है हमें, जो हल्का नॉर्मल रहे। जैसा कि गाइस यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं मैंने बहुत नॉर्मल इसे पीसा है। इसी तरह से आप लोगों को भी पीस के पाउडर बना लेना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं, नॉर्मल जैसा कि मैंने बोला है आप सभी को। तो यहाँ पे मैंने सारा तिल जो है वो उसे दरदरा पीस लिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे साइड कर लेंगे थोड़ा देर तक। उसके बाद हम एक पैन चढ़ाएंगे जैसे कि हमने चढ़ाया था। उसके बाद हम इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ जो है मैंने इस तरह से थोड़ा थोड़ा टुकड़े में कर लिया है ताकि इसे कमाम होने में जो है ना वो ज़्यादा टाइम ना लगे और अच्छे से कमाम हो सके, इसलिए मैंने यहाँ पे इस गुड़ को जो है वो थोड़ा थोड़ा इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कर लिया था। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे ताकि कमाम होने में गुड़ जो है वो ज़्यादा टाइम ना लगे और अच्छे से कमाम होके तैयार हो जाए। तो गाइस थोड़ी देर बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कमाम जो वो हल्का हल्का गुड़ जो है वो पिघल रहा है। इसी तरह से हम गुड़ को अच्छे से बिल्कुल पिघला लेंगे। और गाइस यहाँ पे ना गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम रखना है। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे इलायची। इलायची को यहाँ पे मैंने थोड़ा सा रश कर लिया था ताकि उसकी स्मेल अच्छी आए और खाने में भी टेस्ट उसका अच्छा लगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून घी ऐड किया। घी ऐड करने से क्या होगा, घी तो खैर बहुत हेल्दी होता है सेहत के लिए, और घी डालने से ना बहुत सॉफ्ट होगा हमारा तिलकुट। तो गाइज़ यहाँ पे ना आप लोगों को घी ऐड कर लेना है और घी ऐड करने के बाद हम इसे मिक्स करते रहेंगे।
तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा किमाम जो है वो बहुत अच्छे से यहाँ पे खोलने लगा है। इसे चेक करने के लिए हम एक प्याला लेंगे और उसमें डाल लेंगे पानी। पानी में हम थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से किमाम हो चुका है या नहीं। तो यहाँ पे हमारा गुड़ जो है वो बहुत अच्छे से किमाम हो चुका था, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो तिल हमने रोस्ट करके उसको दरदरा पीस करके रखा था उसे हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, यानी कि मतलब तिल का पाउडर जो है उसे हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे इस तरह से। गाइस यहाँ पे मैंने सारा तिल जो है वो, वो अच्छे से ऐड कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्स करेंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से आप लोगों को मिक्स कर लेना है ताकि गुड़ और तिल जो है वो एकदम एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा गुड़ और तिल जो है वो बहुत अच्छे से मिक्स्ड हो गया है। इसी तरह से गाइस और गैस की फ्लेम जो है ना वो आप लोग लो रखना, क्योंकि गुड़ जो है ना वो बहुत जल्दी सूख जाता है। सूखने के बाद थोड़ा कड़ा हो जाता है, तो कड़ा ना हो इसलिए मैंने इसमें घी ऐड किया था। तो आप लोगों को भी घी जो है वो अच्छे से ऐड कर लेना। उसके बाद हमें इस तरह का एक प्याला ले लेना है और उसमें चारों तरफ लगा लेनी है घी। घी लगाने के बाद जो हमने तिल और गुड़ को एक साथ मिक्स किया था उसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम इसकी हेल्प से इस तरह से इसे कूट लेंगे। देन ये आप देख सकते हैं इस तरह से करने के बाद साइड में थोड़ा थोड़ा जो है ना वो उड़ भी जा रहा है और बहुत अच्छा शेप भी दे रहा है। तो और घी लगाया था हमने तो बहुत आसानी से निकल भी गया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारा तिलकुट जो है वो बन के रेडी हो गया है। बारी बारी से इसे हम इसी तरह से बना करके रेडी कर लेंगे। तो जैसे कि मैंने एक जैसे पहला मैंने ट्राई किया उसी तरह से मैं यहाँ पे दूसरा भी ट्राई कर रही हूँ। तो इस तरह से डालने के बाद चारों तरफ से फैला लें और बीच में इस तरह से इसे पुश कर लें ताकि साइड से जो है उसका थोड़ा सा निकल जाए, तिलकुट का शेप आ जाए। देन उसके बाद हमारा ये वाला तिलकुट भी जो है वो रेडी हो गया है। अब इसे निकाल लेंगे। तो गाइज़ आई होप कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन बताना आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। अपने घर पे भी ट्राई करना, अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना और अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।